साथियों नमस्कार, Jai Shree Ram, Jai Bala ji ki। कैसे हैं आप सब लोग? मज़ामा केम छो कसा आहेस। साथियों आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर मैं चर्चा करने वाला हूं आज की क्लास में। एक कॉपी और एक पेन लेके बैठिए और सबसे पहले एक मूड क्वेश्चन, basic question को जो है लिख लीजिए। क्या आर्य समाज में की गई शादियां वैलिड होंगी या नहीं? अक्सर ऐसा होता है कि एक लड़का और एक लड़की जब प्रेम संबंधों में आते हैं तो कई वादे एक दूसरे से वो कर बैठते हैं, जिसमें से एक वादा ये होता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ या मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। ये घर से भाग जाते हैं और सबसे पहले जाते हैं अपने दोस्त के पास में। लड़की के पास होते हैं तीस चालीस हज़ार रुपये, ये बता रहा हूँ प्रैक्टिकल बात, और लड़का जो है करीबन डेढ़ दो लाख रुपए लेके घर से भागता है। कुछ समय जो है फ्रेंड के रुकते हैं या फिर किसी और फ्रेंड के रुकते हैं और फिर किसी जाते हैं वकील के पास में, और फिर ये कहते हैं कि वकील साहब हमको शादी करनी है, क्या आप शादी करा दोगे? और कुछ तो ठेकेदार ऐसे बैठे हुए हैं जिन्होंने तो इस काम को एज अ प्रोफेशन जो है अडॉप्ट कर रखा है, और उनके कई ऐड दिख जाएंगे आपको गूगल पे या यूट्यूब के ऊपर कि हम जो है शादियां करवाते हैं और इस इस तरह से करवाते हैं, और शादी का सर्टिफिकेट लीजिए दो घंटे में। ऐसे लोग दुष्ट हैं, धर्म संस्कृति के अगेंस्ट हैं और हिंदू धर्म को बर्बाद करने में ये लोग भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। अगर आपको अपने आसपास में ऐसे दुष्ट दिखाई देते हैं तो इनका बहिष्कार कर दो। आज हमारा धर्म बर्बाद क्यों है? इसलिए नहीं कि दूसरों ने जो है इसमें इंटरफेरेंस किया है, इसलिए कि इस धर्म में खुद जयचंद बैठे हुए हैं। आज बच्चे और बच्चियां भागकर आपके पास में आए तो जिम्मेदारी क्या है उनको समझाने की कि भाई तुमने गलत किया है, तुमने अपने बाप की पगड़ियाँ तक उछाल दी, तुमने परिवार को बर्बाद करने का निर्णय ले लिया, अल्टीमेटली बहुत पछताओगे, अभी भी वक्त है कि लौट जाओ। ड्यूटी बनती कि वहाँ उनके पेरेंट्स को फ़ोन करें, पर ये दुष्ट ऐसा करने के बजाय सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये के लालच में, ये बता रहा हूँ फैक्ट फिगर आपको, शादियाँ करवा लेते हैं और उन बच्चे बच्चियों को उनके हाल पे छोड़ देते हैं। उन लड़कियों को और लड़कियों को मालूम पड़ता है छः महीने बाद कि रियल में क्या हो गया, और जब वो लौट के जाना चाहते हैं तो वो कहावत लागू नहीं होती कि सुबह का भूला शाम को लौट आए। पूरा परिवार बर्बाद हो चुका होता है और परिवार जो है उनको बॉयकॉट कर चुका होता है। बड़े मुश्किल होता है ऐसे बच्चों को दोबारा अडॉप्ट करना, वापस से रिहेबिटेट करना और वापस उनको मेन स्ट्रीम में जोड़ना। भाई उन लालची लोगों ने तो अपना काम कर दिया, तुम्हारी शादियां करा दी, पर ज़रा सोचो वो शादियां तक वैलिड नहीं है। जो काम उन्होंने करा दिया सिर्फ और सिर्फ तुम्हें बर्बादी के मार्ग पर लेके जाएगा। साथियों एक इलाहाबाद हाईकोर्ट का निर्णय है जिसमें मूड क्वेश्चन भी यही है कि आर्य समाज की मैरिज क्या वैलिड होगी या नहीं। उन्होंने इस आंसर को दिया है नेगेटिव में कि अगर आर्य समाज सर्टिफिकेट्स आपके हाथ में है तो ये वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज नहीं है, ऐसी मैरिज टोटली इलीगल है और ऐसी मैरिज करने से तीन नुकसान जो है आपको होंगे।
पहली बात तो उस लड़की को वाइफ का स्टेटस नहीं मिलेगा और उस लड़के को हस्बैंड का स्टेटस नहीं मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, वो लड़की यहाँ पर रेप केस तक कर सकती है। और तीसरी बात, अगर आपने पत्नी मानते हुए उसके साथ सेक्स किया है और वो पत्नी कहीं और जाके बैठ जाएगी तो आप सेक्शन 9 हिंदू मैरिज एक्ट का मुकदमा, मीन साथ रखने का मुकदमा तो कभी भी पेश नहीं कर पाओगे। तो ऐसी गलतियां क्यों कर रहे हो, समझो बात को। और जो पॉइंट्स इसमें ले डाउन हुए हैं इसने हिला के रख दी होगी। आप भी अगर इन पॉइंट्स को देखोगे, पढ़ोगे, मंथन करोगे तो ये मानोगे कि लीगली हमने क्या गलतियां की हैं और इसके साथ साथ सोशल कॉन्सिक्वेंस भी हमें क्या फेस करने पड़ रहे हैं। साथियों, इस केस में हस्बैंड ने जो है पिटिशन दाखिल करी पत्नी को साथ रखने की, और पत्नी ने जो है साफ साफ कह दिया कि हमारे बीच कोई मैरिज ही नहीं है। वो ये कहते हैं कि मेरे साथ जो है ब्लैकमेलिंग हुई है, मेरा शारीरिक शोषण हुआ है और इसके विरुद्ध जो है एक F I R section 384, section 376 I P C में जो है वो दर्ज की जाए। हस्बैंड रोता रह गया कि भाई ये मेरी पत्नी है, जो कुछ हमारे बीच में हुआ है वो सहमति से हुआ है, पर वाइफ ने ये कहा कि मैरिज वैलिड नहीं है और उसकी एफ I R तक जो है वहाँ पर दर्ज हो गई। जब मामला कोर्ट में गया तो कई पॉइंट्स जो है रेस किए गए और फंडामेंटल क्वेश्चन जो कोर्ट को डिसाइड करना था कि क्या जो दावा पेश किया है हस्बैंड ने, क्या वो लीगली मेंटेनेबल है, क्या ऐसे दावे पर कोर्ट पत्नी को साथ रहने के लिए कह सकती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि Arya Samaj marriage valid proof of marriage है, क्या ऐसी मैरिज प्रूफ पर पत्नी को साथ रखने के लिए आदेशित किया जा सकता है या नहीं। साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमें कानून में देखने को मिलती है वो है order 2 rule 2 of CPC. CPC means civil procedure code, जो कि ले डाउन करता है basis of cause of action. यहाँ पर कोर्ट ने कहा कि जब तक सप्तपदी नहीं हुई है, वैलिड मैरिज नहीं है, तो सिर्फ आर्य समाज के डॉक्यूमेंट के बेसिस पर कोई भी कॉज ऑफ एक्शन जो है अराइज नहीं होगा, क्योंकि आर्य समाज का सर्टिफिकेट जो है एक वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज नहीं है, जिसके बेसिस पर कार्रवाई जो है वो विधिक रूप से बाढ़ है। कोर्ट ने अपने फैसले में क्या लिखा, मैं बात कर रहा हूँ ट्रायल कोर्ट की। निवेदन है कि प्रार्थी वाद में वादी है। श्रीमान जी, प्रार्थी का समाज के कुछ चंद लोगों ने सुलहनामा भी करा दिया। उक्त वाद प्रार्थी वापस लेना चाहता है। उक्त वाद के संबंध में वादी और प्रतिवादिनी ने आर्य समाज में आवेदन किया था, जिसमें वादी और प्रतिवादिनी को दिनांक 29/6/2021 को शादी का प्रमाण पत्र भी दिया गया था, लेकिन हिंदू रीति रिवाज के अनुसार कोई फेरे वादी में प्रतिवादिनी के नहीं हुए। वादी अपने वाद में बल देना नहीं चाहता, इसलिए वादी का वाद बल न दिए जाने के कारण निरस्त फरमाया जाना जरूरी है। इस संबंध में पुनः कार्रवाई नहीं करूंगा, ऐसी प्रार्थना थी कंसर्न वादी की। तो कोर्ट ने क्या लिखा कि where a plaintiff omit to sue in respect of or intentionally relinquish any portion of his claim, he shall not onwards or afterwards sue in respect of that portion so omitted or relinquished. कि जो आपने परित्याग कर दिया है या उस हक को छोड़ दिया है उसके बारे में आप नया कॉज ऑफ एक्शन लाके नया केस जो है दाखिल नहीं कर सकते। कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर वादी ने जो है दावा पेश किया और उसने अपने दावे में यह स्पष्ट किया है कि सप्तपदी जो है परफॉर्म नहीं हुई है as per Hindu rites and custom.
उसका कहना है कि वो अपने सूट को प्रेस करना नहीं चाहता है, वो प्रोसीडिंग को रिलिंक्विश करता है। यहाँ पर डिफेंडेंट ने जो है अपना रिप्लाई फाइल किया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जिस आधार पर उक्त कार्रवाई जो सेक्शन 9 हिंदू मैरिज एक्ट की थी उसको निरस्त फरमाया गया। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो उसका राइट था उसने ओमिट कर दिया, जिस कारण वो नया केस जो है अब सेक्शन 9 में लेके नहीं आ सकता। कोर्ट ने कहा कि जब तक वैलिड मैरिज नहीं है, if there is no valid marriage in that scenario no fruitful case could be brought into motion in order to compel the wife for the restitution of the conjugal right, जिस कारण कोर्ट ने कहा कि ऐसे मामले ऑर्डर 2 रूल 2 सीपीसी से हिट है, जिस कारण पिटीशन जो है वो राइटली रिजेक्ट की गई है। कोर्ट ने कहा कि यद्यपि आर्य समाज ने एक बढ़िया काम करा कि जो कास्ट सिस्टम है वो गलत है, जो भी निर्धारण होना चाहिए व्यक्ति का वो उसकी मेरिट्स या उसके गुणों पर जो है होना चाहिए। पर सबसे इंपॉर्टेंट बात कोर्ट ने यह भी कहा कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सीमा बनाम अश्विनी के मामले में, जिसका जजमेंट है 2006 वॉल्यूम 2 SCC page 578, section 8 Hindu marriage act पे जोर दिया और ये स्पष्ट किया कि वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज तभी होगा कि जब एक प्रॉपर अथॉरिटी जो लॉफुली ऑथराइज्ड है सर्टिफिकेट जो है जारी कर दे। अगर सर्टिफिकेट है तो वहाँ पर ये मैरिज की एग्जिस्टेंस को बल प्रदान करता है। साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोर्ट ने अपने फैसले के पैरा नंबर 12 में ये लिखा कि अगर हम जजमेंट देखें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का तो यहाँ पर एक बात तो स्पष्ट दिखाई देती है कि रजिस्ट्रेशन इटसेल्फ में वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज नहीं है, बट ये एक स्ट्रॉन्ग एविडेंस है to prove the factum of marriage. साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इस केस में ना तो ऐसा कोई सर्टिफिकेट पेश किया गया जो कि सेक्शन 8 हिंदू मैरिज एक्ट के तहत जारी हुआ हो, और ना ही ऐसी कोई प्लीडिंग रिकॉर्ड पर है या ऐसा कोई प्रूफ रिकॉर्ड पर है कि सप्तपदी होकर जो है मैरिज की गई। आर्य समाज मैरिज का जो सर्टिफिकेट है ये अपने आप में वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज नहीं है, इसका कोई भी स्टैट्यूटरी फोर्स नहीं है। साथियों, सेक्शन 5 हिंदू मैरिज एक्ट का कुछ कंडीशंस जो है लेट डाउन करता है। सेक्शन 7 जो है बात करता है सेरेमनीज की, और एक इंपॉर्टेंट सेरेमनी है सप्तपदी, जिसका मतलब क्या है, taking of 7 steps by the bridegroom and the bride jointly before the fire, and the marriage becomes complete and binding when the 7th step has been taken place. अगर ये नहीं है तो उस सिनेरियो में section 11 of the Hindu marriage act marriage को वॉइड करता है। साथियों, यहाँ पर कोर्ट ने लिखा कि दोनों ही पक्षकारों के बीच में सप्तपदी नहीं हुई है और सेक्शन 8 हिंदू मैरिज एक्ट के तहत वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज जो है पेश नहीं हुआ है। आर्य समाज का सर्टिफिकेट अपने आप में ही वैलिड प्रूफ नहीं है और लड़की का स्पेसिफिक आरोप है कि कुछ खाली पन्नों पर साइन करवा लिए गए थे, इसके अलावा उसकी एक रेप की एफआईआर भी है। तो साथियों, कोर्ट ने लिखा कि in the absence of valid proof of marriage, marriage certificate of the Arya Samaj is not the strict proof of the marriage. तो कोर्ट ने कहा जब मैरिज वैलिड नहीं है और आर्य समाज के सर्टिफिकेट को हम वैलिड प्रूफ ऑफ मैरिज नहीं मान सकते, तो ऐसे सिनेरियो में सेक्शन 9 हिंदू मैरिज एक्ट का दावा जो है वो मेंटेनेबल नहीं होगा। साथियों, ये फैसला हमें चार बात जो है सिखाता है।
सबसे पहली बात कि आप घर से भाग के शादियां ना करें। अगर आप घर से भाग के आर्य समाज में जो है शादियां कर रहे हैं तो ये शादियां गलत हैं, इलीगल हैं, इनवैलिड हैं, जिस पे कोई भी राइट जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। लड़का लड़की का या लड़की लड़के का फ़ायदा वहाँ पर उठा सकती है। दूसरी बात यह है कि जिम्मेदारियाँ बनती है हमारे वकील भाइयों की भी और कुछ सलाहकारों की भी कि अगर ये लड़कियाँ या लड़के आपके पास में आते हैं तो उनको समझाएं, उनको दोबारा घर भेजें, गलत काम को जो है प्रमोट ना करें। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी इस तरह की मैरिजेस होंगी तो उसमें आप एक बात जो है विशेष ध्यान रखें कि सप्तपदी इज़ नेसेसरी। और मैं निवेदन करना चाहता हूं कि जब भी सप्तपदी होती है तो वो मैरिजेस जो है मंदिर में होंगी या गुरुद्वारों में होंगी, उस सिनेरियो में जो ग्रंथी जी हैं आजकल या मंदिरों के पंडित जी जो हैं, ये डेफिनेटली कॉल करते हैं पेरेंट्स को कि भैया आप पेरेंट्स को लियो, हम डिस्प्यूट्स नहीं क्रिएट करना चाहते हैं। और ये मेरी आंखों देखी बातें हैं, कई मैरिज मैंने देखी, वहाँ पर लड़के लड़की जो है भाग कर आए हुए थे, पंडित जी ने और ग्रंथी जी ने मना कर दिया कि भाई पेरेंट्स को लेकर आओ तब बात होगी। तो ये बहुत धन्यवाद के पात्र हैं। और चौथी इंपॉर्टेंट बात कि आप इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि सेक्शन 8 ऑफ हिंदू मैरिज एक्ट यद्यपि स्ट्रिक्ट प्रूफ ऑफ मैरिज नहीं है, बट एक स्ट्रॉन्ग पीस ऑफ एविडेंस है। अगर ये एविडेंस पास में है तो वहाँ पर मैरिज को इजीली प्रूव कर सकते हैं। तो ये बात विशेष ध्यान रखिएगा कि भाई गलत काम नहीं करना है और जो भी मैरिज कर रहे हैं वो लीगली वैलिड हो। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और लड़की के साथ संबंध रखते हैं तो लड़की बाद में आपको रेप केसेस में इन्वॉल्व कर सकती है। तो कुल मिला के गलतियाँ नहीं करनी है, गलतियाँ छोटी होती हैं पर उसके परिणाम जो है गंभीर हो जाते हैं और हमें भुगतने पड़ सकते हैं। तो कुल मिला के उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो ने आपको इनलाइटन किया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।